Hello friends, हमारे हार्ट को कॉन्ट्रेक्शन करने के लिए, पंपिंग करने के लिए इलेक्ट्रिकल इम्पल्स की ज़रूरत रहती है और हार्ट का जो Conduction सिस्टम है वो इलेक्ट्रिकल इम्पल्स सप्लाई करता है। हार्ट का जो Conduction सिस्टम है वो SA node, AV node, bundle of His और राइट बंडल और Left bundle को मिलाकर बनता है। जैसे ही SA node से इम्पल्स निकलती है वो इम्पल्स फिर AV node में जाती है, फिर Bundle of his में जाती है, फिर राइट बंडल और Left bundle में होके वेंट्रिकल को सप्लाई करती है और फिर वेंट्रिकल अपना कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट करती है। अगर हार्ट के Conduction सिस्टम में कहीं भी कोई प्रॉब्लम होती है या कोई ब्लॉक आता है तो हार्ट की पंपिंग अफेक्ट हो सकती है। तो आज के वीडियो में यही डिस्कस करेंगे, जो वेंट्रिकल है, लेफ्ट वेंट्रिकुलर है, उस एरिया में जो कंडक्शन सप्लाई होती है वहाँ पे यदि ब्लॉक होता है तो क्या दिक्कत होती है, उसका क्या इम्पोर्टेंस है। वेंट्रिकल के अंदर Conduction सिस्टम की सप्लाई होती है उस एरिया को बोलते हैं Intraventricular Conduction सिस्टम, और यदि वहाँ पे कोई ब्लॉक होता है तो उसको बोलते हैं Intraventricular Conduction block. और ये ब्लॉक आपके राइट बंडल ब्रांच में हो सकता है, आपके Left bundle ब्रांच में हो सकता है। और Left bundle आपका दो पार्ट में डिवाइड रहता है, जिसमें एक रहता है anterior fascicular और दूसरा रहता है posterior fascicular. तो यदि इन चारों एरिया में कहीं भी ब्लॉक हो तो आपके आ, उसको Intraventricular Conduction block बोलते हैं। इंट्रावेंट्रिकुलर जो Conduction block है उसके दो मेन कारण रहते हैं, एक जो Conduction सिस्टम के अंदर ही दिक्कत हो, या फिर दूसरा Conduction सिस्टम नॉर्मल है लेकिन बाहर से कोई दिक्कत हो रही है जो उसको अफेक्ट कर रहा है। पहला वाला कारण है जिसमें Conduction सिस्टम में दिक्कत है, जैसे जैसे एज बढ़ती है फाइब्रोसिस हो सकता है, स्क्लेरोसिस हो सकता है और Conduction सिस्टम की एक्टिविटी कम हो सकती है। दूसरा कारण रहता है जिसको एक्सटर्नल कारण बोलते हैं, जैसे किसी पेशेंट को यानी किसी पर्सन को हार्ट अटैक हुआ हो या हार्ट फेल्योर हो, cardiomyopathy हो, aortic valve की दिक्कत हो, तो ये सारी कंडीशन मिलके आपके Conduction block कर सकते हैं। Conduction block में लेफ्ट anterior Hemiblock या लेफ्ट anterior fascicular block सबसे कॉमन है और ये जनरल पॉपुलेशन में 4.5% लोगों में पाया जाता है। ये वीडियो इसीलिए बनाया है क्योंकि काफ़ी सारे जो फ्रेंड्स हैं उनका ये क्वेश्चन था कि उन्होंने ईसीजी करवाया और उनमें लेफ्ट anterior Hemiblock दिया है, तो अब उनको कितना रिस्क है, कितना डेंजर है उनकी लाइफ को, कहीं उनका सडन डेथ तो नहीं हो जाएगा, कहीं हार्ट अटैक तो नहीं आ जाएगा, इस तरह के काफ़ी सारे डाउट्स थे, इसीलिए ये वीडियो बनाया है। लेफ्ट anterior Hemiblock सबसे कॉमन है और यदि आपने ईसीजी करवाया और उसमें आपको इंसिडेंटली लेफ्ट anterior Hemiblock आता है, जबकि आपको और कोई दिक्कत नहीं है, आपके किसी तरह के कोई हार्ट प्रॉब्लम नहीं है, हार्ट फेलियर नहीं है, इजेक्शन फ्रैक्शन आपका ठीक है, कोई भी तरह का आपका सिम्टम नहीं है कुछ भी, तो इसको एक इंसिडेंटल फाइंडिंग माना जाता है और इससे आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। ये इसका कोई आ, मतलब आपके आपको किसी भी तरह का नुकसान नहीं पहुंचाएगी और ये एक benign फाइंडिंग मानी जाती है।
ईसीजी में जैसे लेफ्ट anterior Hemiblock के बाद में आपके कुछ लोगों में right bundle branch block भी मिल सकता है, ये भी एक नॉर्मल फाइंडिंग हो सकती है। आपके ईसीजी में right bundle branch, left bundle branch block रहता है और यदि आपको साथ में कुछ अंडरलाइंग कंडीशन है, यानी आपको हार्ट अटैक हुआ है, हार्ट फेलियर है, cardiomyopathy है, हार्ट के वाल की दिक्कत है, यानी इस तरह की दिक्कत है, तो फिर उनकी इम्पोर्टेंस बढ़ जाती है। यानी ये सारी दिक्कत हैं और साथ में आपको ये ब्लॉक भी हैं तो आपकी रिस्क और ज़्यादा बढ़ जाती है। यदि किसी कारण से आपने ईसीजी करवाया और आपके ईसीजी में आया लेफ्ट anterior Hemiblock या right bundle branch block या left bundle branch block, यदि ऐसा कुछ भी आता है लेकिन आपको कोई भी अंडरलाइंग कोज नहीं है, अंडरलाइंग कारण नहीं है, यानी आपको किसी तरह का हार्ट अटैक नहीं है, हार्ट फेलियर नहीं है, cardiomyopathy नहीं है, आपका हार्ट का वाल है वो सब नॉर्मल है, यदि ये सारी कोई भी दिक्कत नहीं है तो ये वाली फाइंडिंग इनको माना जाता है benign फाइंडिंग, यानी इससे आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। जब भी आपके ईसीजी में ये ब्लॉक्स दिखते हैं तो उसका ट्रीटमेंट करने के लिए आपको आ, कभी भी ये ब्लॉक का ट्रीटमेंट नहीं होता है, इसका जो अंडरलाइंग कोज है उसको ट्रीट करना रहता है और उसको ट्रीट करने से ये ब्लॉक भी ठीक हो जाते हैं। यदि ईसीजी में सिर्फ यही एक फाइंडिंग है, बाकी कोई आपका अंडरलाइंग कोज ही नहीं है, तो आप वेट कर सकते हैं, फॉलोअप कर सकते हैं, इनका कोई ट्रीटमेंट करने की आवश्यकता नहीं है। तो जब भी आप ईसीजी करवाते हैं और आपकी ईसीजी में यदि ये लेफ्ट anterior Hemiblock आता है तो इसको एक इंसिडेंटल फाइंडिंग माना जाता है। यदि आपकी किसी भी तरह का कोई सिम्टम नहीं है और आपका हार्ट स्ट्रक्चरली और फंक्शनली नॉर्मल है, जैसे इको करा, इको में आपका हार्ट एकदम नॉर्मल आ रहा है, तो आप घबराएं नहीं और बार-बार इसके बारे में ना सोचें, क्योंकि ये एक नॉर्मल फाइंडिंग मानी जाती है जो कि आपने इंसिडेंटली ईसीजी करवाया और उसमें आ गई, बाकी इससे आपको कोई नुकसान नहीं होने वाला है। Thank you.